असलाम अलेकुम एब्रिवान वालकम बैक टू माई चानल वह में देखे आप लोग सब बिल्कु ठीक होंगे तो आज की वीडियो जो है वह बहुत जादा इंट्रस्टिंग होने वाली है क्योंकि आज मैं आप लोगों के साथ कुछ ऐसे शेंपू शेयर करने वाली हूं जो क भी हो तो ऐसे कुछ शेंपू आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूं जो मैंने खुद भी यूज़ करें है और कुछ आप लोग के साथ सज्जेस्च भी करूंगी आप लोगो रिक्मेंट भी करेंगी जो आप लोग यूज़ कर सकते हैं अपनी के लिए वीडि में आपको स्क्रीन के साथ अटेच करके आप लोग देख लें एक बायो लाइन का शैम्पू है और एक पाव कमफर्ट का शैम्पू है बटर मिल्क यह दोनों ही शैम्पू बहुत जड़ अच्छे हैं कि टिन्स के लिए और मैंने इसके बहुत जड़ रिव्यू सुने हैं और अच्छे से जो है ना वो बिलकुल सही कर देता है हेर मैंट्स वगरर नहीं पड़ता है आपकी कैट के अंदर बहुत ही बहुत ही बहुत टाइम से यूज कर दीवे आ आ रही हूं आप लोग देख सकते हैं कि कितना है यह सबसे अच्छी बात मुझे इसकी यह लगदी है कि इसके साइज़ साइज बहुत जादा मिल जाती है और दूसरा यह कि इसके प्राइज ख़यर बहुत जादा अच्छी है आपको हर ऑन लांनी स्टोर और वगद बहुत है यह नपको इन्स्टरग्राम में का पेज है आपकों कउंफ़र्ट के कंडिशनर है ।ो पार मिल जाएगा अगर आप स्प्रे नहीं यूज करना चाहते हैं और आपको इस तरीके का कंडिशनर यूज करना चाहते हैं तो आप वह भी यूज कर सकते हैं जाने कि आप इसे किस तरीके से यूज कर सकते हैं इसको भी जब मैं कैस्पर को शेंपू करती थे शेंपू करने के ब आपको बिल्कुल इसको बात मदब प्रॉपर बात देना है आपको इस तरीके से आप इसे यूज कर सकते हैं तो दोनों शेयर करने का मकसद यह कि अगर आप लोग चाहें तो आप लोग ये भी यूज कर सकते हैं तो उसके लिए मैं आपको ये दो पाउडर्स हैं, ड्राइ पाउडर्स हैं, ये मैं आपको रिकमेंड करती हूँ, जो कि आपकी कैट को बिलकुल साफ कर दिना है, मतब उसके पास से बहुत अच्छी स्मेल आने लग जाती है, और बिलकुल इसको जितने भी स्मेल आ रही है, थोड़ी बहुत बहुत गंदी हो गई है, तो उसके लिए ये पाउडर्स जो है, वो बेस्ट है, आप लोग देख सकते हैं, ये वाला जो है, वो है रीमू का, और ये है फलफ और पाउडर्स का, तो ये दोनों मेही तरस से रिकमेंड़े है, आपको एजिली हर आनलाइन स् और इसकी जो सेंट है, वो बहुत ज़ादा अच्छी है, इसके लावा अगर मैं बात करूँ वाटर्लेस शैंपू की, तो मैं आपको दो वाटर्लेस शैंपू करती हूँ, फर्स्ट वन है फलफ और दूसरा है ये रीमू का, ये दोनों में आप लोगो इसलिए रिकमेंड क के छोटे साइजस में आपको ये मिल जाता है, यह 500ml की बटल है यह वाली और यह हाँ, यह 200ml की बड़ी बॉटल है, आपकी छोटे साइज~! प्रोडक्त में यह जाएगा और यह जैसे ही खतम होगा आप तो देख सकते हैं कितना यूज कर चिकी हूं यह जैसे ही खतम होगा मैं इसकी बड़ी बॉटल मगवाने वाली हूं क्योंकि मुझे बुखा ज़्यादा पसंदे इसकी सेंट बहुत अच्छी है और एक दम से बिल इसकी बहुत सदे केर करनी पड़ती है तो उसके लिए मुझे यह जो वाटरलेस शेंपू है वह मैं रिकमेंड करूंगी अगर आपके पास वाइड के तो आप उसके लिए यह यूज करिएगा इसके इलावा अब जो मैं आप लोग को शेंपू रिकमेंड करने वाली हूं और थो ऑलीडिदे यूज करुँ है इसके भी साइज़े आपको सारे अवशलिये मिल जाएंगे उनक yem पे आप लोग जाके देख सकते हैं दरासों फिर्ड मैं यह मैंने यूज करेंे हैं यह दोनों ही मुझे इन दोनों की सेंट बहुत ज़ाएदा अच्छी लगती है अग जब उनके पास से बहुत अच्छी स्मेल आए को उनके लिए आप ये शेंपू ले सकते हूं मही तरफ से रिक्मेंडेड है इसके लावा अगर मैं बात करूँ किसी अच्छे ड्यूडाइजर की तो मुझे बायो लाइन का ये वाले ड्यूडाइजर बहुत जादा पसंद है इसकी स्मेल इतनी प्यारी है और इसको लिए हुए मुझे काफी अर्सा हो गया है जस्ट टू पंप आप अपनी कैट के उपर करें मैं लिट्रिली बता रही हूं काफी दिनों तक जो है इसकी स्मेल जो है वह बहुत जादा लॉंग लास्टिंग है और ये वन इसकी कैट से उनके लिए अलग शैंपू तो अगर आपके पास वाइट कैट है और आप उसके लिए कोई अच्छा शैंपू लेना चाहते हो क्योंकि बहुत सारे लोगे बात कहते हैं कि हम अपनी कैट को नहलाते हैं बड़ फिर भी इतनी गंदी लग रही होती है यानिकि उसके मदब सही तरीकी से साफ नहीं होती या उसके पीला पन रह जाता है कुछ इस तरीकी की चीजे होती है तो उसके लिए आप ये शैंपू ले सकते हो ये शैंपू बहुत अच्छा है एकदम से बिलकुल एक शाइन दे देता है बिलकुल क्लीन कर देता है और इ यूस कर चुकी हूं और और आगी मैं इसे उसे चरती नहुंगि को लिए इस तो इसके लावा है कुछ लोग कहते हैं कि अगर उनके पास वाइट के था है तो उनके लिए जो बैस शैंपू है रीमो के शैंपू को हटा कर तो वह उनके लिए मैं बायो लाइन का शैंपू रिकमेंट करूंगी और पाउ कमफर्ट का जो है वो मैं सब्सक्राइब के लिए इसके लावा अगर मैं बात करूँ कि आपकी कैट को फ्लीक्स वगरह हो जाती है तो उसके लिए आप इस्प्रे वगरह पूछते हो तो मैं आपको यहाँ पर रीमु का फ्रंट लाइन इस्प्रे जो है वो रिकमेंड कर रही हूँ यह बहुत अच्छा शेंपू है इसके इना तो वेट के के नाम से शेंपू आता है जो के खुसूसन बनाया ही फ्लीक्स वगरह के लिए गया है वो शेंपू भी बहुत अच्छा और अगर आप यह दोनों मिला के इस्तेमाल करते हैं फिर तो बहुत ही बहतरीनी रिजल्ट आएंगे अच्छा अब हो गई है सारे बहुत जरूरी है हाँ चैम्पू होना बहुत ज़रूरी है हाँ हफते में एक दफा अपनी केड को मैडिकेट बात कैसे दे सकते हैं तो मेरे चैनल पर और आपको वीडियो मेल जाएगी वहां पर मैंने पूरा प्रॉस बटाया है कि किस तरीके से अब अपनी केड को बहुत दे सकते हैं तो उसके लिए मैं ये शेंपू यूज करती हूँ ये बहतरीन शेंपू है मैं बहुत टाइम से यूज कह रही हूँ और इसके अंदर मैं ये बिल्कुल छोटा साइस जैना वो यूज कह रही हूँ इसके लावा अगर मैं बात करूँ कि आपकी कैट को फंगल इंफेक्शन वगारा हो गया है या हेर फॉल बहुत जादा हो रहा है या फिर कोई स्किन प्रॉब्लम हो गई है तो उसके लिए आप लोग ये शेंपू यूज कर सकते हैं इसकी स्मेल थोरी सी वेर्ड है बड़ ये शेंपू मैं कहते हूँ कमाल है यार कमाल शेंपू है मेरी कैट को जब भी को स्किन प्रॉब्लम होए कुछ भी हुआ है तो मैंने उसके लिए ये शेंपू यूज किया है और मैं इसकी बड़ी बॉडल मंगा के रखने वाली हूँ ये फ्लीक्स के लिए भी है ये जो है अपना इसकिन इंफेक्शन वगारा के लिए भी है ये दोनों ही शेंपू जो है इस चीज के लिए है ये मेरी केट शेंपू है और ये सलफर प्लस शेंपू है ये दोनों ही इस चीज के लिए है कि आपकी cat को fix वगारा हो गई या कोई skin infection वगारा हो गया है, bacterial infection हो गया है या कोई fungal infection वगारा हो गया है तो उसके लिए ये shampoo जो हैं वो बहुत अच्छे हैं और मैं अपनी cats के उपर week में एक दफा तो मैं उनके उपर मतलब उनको इससे बात जरूर देती हूँ तो उससे मेरी cat के आमोमन ऐसा हो था पिछले दिनों ऐसा हो था कि मानों की कान की पीछे जो है वो थोड़ सा skin infection हो रहा था ये उसके पाउं में जो है वो थोड़ सा skin infection वगारा हो रहा था तो मैंने ये शेंपू यूज करते हैं और मैं बता नहीं सकती कि कितने कमाल रिजल्ट है या फिर आपकी cat को hair fall बहुत जादा हो रहा है तो उसके लिए आप ये शेंपू यूज करें बहुत कमाल रिजल्ट है तो ये कुछ शेंपू थे जो मैंने अभी तक मुझे कमेंट सेक्शन बता सकते हैं तो उमीद है कि आप लोग को आज की वीडियो पसंद आई होगी और अगर पसंद आई तो लाइक श्राइब सब्सक्राइब जरूर करिए का मिलते हैं एक्स वीडियो के अंदर अलाहा पिस